नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपकी अपनी यूटूब चैनल राजस्तान विरोजगर साथ तर्शंग में दोस्तों सीमच और जोदपूर ने कोविड स्वास्ते साइकों के पद के लिए काउंसलिंग की जो सूशना वो यहां पर 350 नमर लेटर केमाद दिम से 23 जुलाई 2021 है आज यहां पर जारी किया साथ ही चैनल आवेदन आयां पर आमंतरित किये हैं जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर लिका गया है कि कारिया लेकिसे जारी विग्यप्ति कर्मांग 1130 माई 321 दिनाग 8 जुलाई 2021 के द्वारा ओनलाइन आवेदन पत्रे आमंतरित किये थे और आवेदन करने वाले आपयरती जीनम और स्कुंखक और मोह दर्ष्ताविक जिश्वेश्यक्षन योगता टक्नीकी योगता बेद जाती प्रमाण पत्रे मोल्निवाश प्रमाण पत्रे निध्यग्य प्रमांग अंग्रे जी के निम्न अनुशार तालिका के अनुशार अप्राता है नो बजे उपस्तित होंगे और निधर्थी ती ती यह उपस्तित नहीं नहीं होने वाले आवेदर के जो आवेदर है वो सवताई निरस्त माने जाएंगे दस्तावे सत्यापन के दोरान COVID-19 की गाइडलाइन का पूर्णत पालन किया जाएगा तो दोस्तों आप देख सकते हैं एनम जो काउंसलिंग का इस्तल है जिसमें एनम प्रसिक्षन के अंदर उम्मेद हस्पिताल परिशल जोदपुर में जो योगता दारी हैं एनम योगता द होंगे 27 उनको 27 जुलाई को एम से आर वाले बैरतियों के डोकुमेंट वेरिफिकेशन होंगे और 28 जुलाई को से वाई के आती जो जियनम अभ्यारती है और जिन्होंने कोविड स्वास्ते साइक पद के लिए आवदिन किया है उनके जो डोकुमेंट वेरिफिकेशन है वो सेंट्रल जेल के सामने जोदपूर में होंगे जियनम और समक्ष अगर योगता दारी बैरती हैं मैं बतादू 26 से 28 तक इनके डोकुमेंट वेरिफिकेशन होंगे 26 को A से J वाले एकसर वाले बैरती 27 को K से P वाले बैरती 28 जुलाई को R से J तक के डोकुमेंट वेरिफिकेश से बैर जीनम समक्ष अग्षाब्एर्ति के लिए विभागये वेब साइट पर दिनांग 26 जुलाई 2021 रातरी पराता आठ बजे तक सुबह पर आठ बजे तक और से लेकर 27 जुलाई रातरी आठ बजे तक और एनम ब्जारतियों के लिए 27 जुलाई पराता हुझे से 28 जुला जोदपुर ने प्रोवाइड करवाए हैं अगर आप जी एनम अभ्यारती हैं तो आपके लिए आवेदिन का जो मोका है वो यहां पर आप देख सकते हैं 26 जुलाई प्राता आठ वजे से 27 जुलाई प्राता आठ वजे तक और अगर आप एनम में भ्यारती हैं तो 27 जुलाई प्राता आठ वजे से 28 जुलाई प्राता आठ वजे तक यहां पर जो साइट है वो खोली जा रही है वे भी अपना जो ओन-लाइन आवेदिन प्रस्तूत कर शकते हैं और उक्त आवेदिन करने वाले अभेरती भी काउंसलिंग दिनांग जो काउंसलिंग है वो 29 को CMH कारियल जोदपूर सेंट्रल जेल के सामने जोदपूर में रखी जाएगी इसके पच्चात कोई भी आवेदिन यापर सुईकार नहीं होगा तो दोस्तों जिन जेन अभेरतियों ने पहले जो है आवेदिन यापर करती हैं उनके जो आप देख सकते हैं 26, 27 और 28 को काउंसलिंग का जो शेडूर ने यापर फिक्स किया गया है एनम अभ्यारती है उनके लिए एनम प्रस्रिक्शन के अंदर उमेद हस्पिताल प्रिशर जोदपूर में यापर होगा साथ ही जीनम अभ्यारती का सेंट्रल जेल के सामने जोदपूर में यापर डोकुमेंट वेरिफिकिशन हो तो 27 जुलाई प्राता आठ वजे से 28 जुलाई रात्री आठ वजे तक आप आवेदन कर सकते हैं और इन जो इन बहरती जो एनम और एनम 26 से लेकर 28 तक आवेदन करेंगे उनके जो काउंसलिंग है वो 29 जुलाई को CMCHO कारयले सेंट्रल जेल जोदपुर के सामने रहां पर रखी गई है साथ ही जो आवेदन का जो लिंक है वो http colon double slash sites.google.com slash view slash जोदपुर CMCHO slash home पर आवेदन यहां पर निर्धाइट को चालूँगे तो आप निर्धाइट को साइट ओपन करके आवेदन कर सकते हैं डॉक्टर बल्वंत मंदा CMCHO जोदपुर के स्ताक्सुरी से काउंसलिंग का जो शेडूल है वो यहां पर जारी किया गया है साथ ही दूबार है यहां पर जो है जो बहरती वंचे सब्सक्राइब करें और आपकी यूटूब चैनल और रास्तान विरोजगार सातरशन को सब्सक्राइब में सब्सक्राइब में दोस्तों